हूथी हो तुर्की हो सीरिया हो मिस्र हो या जॉडन हिजबुला को इसराइल की मार से बचाने की ताकत इस वक्त किसी में नहीं है क्योंकि इसराइल ने मोराल ग्राउंड बना रखा है कि हिजबुला इसराइल के अस्तित्व के लिए चुनौती है और इस ग्राउंड पर अमे पहली बार नहीं होगा 2006 में हिजबुला और इसराइल का आमना सामना हो चुका है 2004 में हुए साइनिकों की अदला बदली में अपने दो साथियों को नहीं छोड़ने के बाद 2006 में हजबुला ने दो इसराइली सैनिकों को उठा लिया और उसे बदले में अपने तीन साथियों को रिहा करने की मांग की इस मांग को इसराइल ने अपनी बेज़ती माना इसके बाद इसराइल ने लिबनान में हवाई हमले किये और लिबनान के खलाफ युद्ध शेड़ दिया इसके बाद हजबुला ने इसराइली सैनिकों इलाकों को अपनी मिसालों से निशाना बनाया जिने इसराइली डिफेंस सिस्टम डिटेक्ट करने में असमर्थ था इसे युद्ध के दौरान इसराइल अर्बो डॉलर खर्च करने के बाद भी कोई सफलता हासिल नहीं कर सका दुनिया की सबसे मजबूत चैंक कही जाने वाली चैंक को भी हजबुला ने नश्र कर दिया और तीन हेलिकॉप्टरों, बीस टैंकों और एक लड़ाकू पोत को नश्र कर दिया इसे युद्ध में इसराइल को हजबुला ने अपनी सैन शम्ता का बहतरीन प्रदशन करते हुए इसराइल को पहली बार हार का स्वाद चखाया था इसके बाद से ही इसराइल हजबुला को एरान के बाद अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है सवाल है क्या दो हज़ार चौबिस में युद्ध हुआ तो हजबुला इसराइल को सबग सिखाने की सूरत में है इस सवाल का जबाब आपको दोनों देशों की ताकत की तुलना से साफ हो जाएगा लिबनान के पास एक्टिव सेने संखिया है मात्र 80,000 इसराइल के पास है 1,70,000 यानी दो गुने से जादा इसराइल के पास रिजर्व फोस 4.6-5,000,000 है जबकि लिबनान के पास है ही नहीं इसराइल के पास 80,000 जवानों की पैरा मिलिटरी फोस है जबकि लिबनान के पास सिर्फ 25,000 जवानों वाली पैरा मिलिटरी फोस है इसराइल के पास 601 एरक्राफ्ट हैं जबकि लिबनान के पास सिर्फ 78 इसराइल के पास 241 फाइटर एरक्राफ्ट हैं जबकि लिबनान के पास एक भी नहीं इसराइल के पास 32 डेडिकेटेड अटाइक एरक्राफ्ट हैं वहीं लिबनान के पास सिर्फ 9 है इसराइल के पास ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट 86 हैं जबकि लिबनान के पास एक भी नहीं इसराइल के पास 126 हेलिकॉप्टर्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 60 इसराइल के पास 2200 टैंक्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 361 इसराइल के पास 300 मुबाइल रॉकेट पोजेक्टरस हैं लिबनान के पास सिर्फ 30 नौसेना में जहाजों और युद्ध पोतों के मामले में लिबनान इसराइल से आगे है इसराइल के पास सरसट जहाज हैं जबकि लिबनान के पास इस से 19 जादा यानि 86 जहाजों का बेड़ा है इसराइल के पास 56,292 आर्म्ड विकल हैं लिबनान के पास 9,864 बखतरबंद वाहन हैं इसराइल के पास 48 एरपोर्ट्स हैं जब कि लेबनान के पास सिर्फ 8 ही हैं इसराइल के पास 5 बंदरगा हैं जब कि लेबनान के पास सिर्फ 2 इतनी लंबी चोड़ी संख्या बताने के पीछे का मकसद है कि एकदम क्लियर तोर पर समझा जा सके कि कौन किस पर भारी है लेकिन 2006 के जंग के दोरान भी इसराइल ताकत के प्रदर्शन में लेबनान पर भारी था जब नतीजा इसराइल के पक्ष में नहीं निकला इस वक्त हिजबुल्ला मत्यपुर्व की सबसे मजबूत और परश्रिक्षिंग सेनाओं में से एक है और इसराइल चारों और से शर्तरों से घीरा देख रहे नितर्याहो की दिमाग में ये भी साफ है कि 2006 के बाद हिजबुल्ला से बदला पुरा करने का यहीं वक्त है लेकिन इस बदले की चाहत में दोनों और से होने वाली मौतों की तादाद कितनी होगी ये बतापना मुश्किल है लिबनान में 17-18 सितंबर को टेजर और वाके टाकी में धमाके हुए थे इनमें 37 लोगों की मौत हो गई थी और 2300 से ज़ादा लोग घायल हुए थे हजबुला ने इन हमलों के लिए इसराईल को जिम्यदा ठहराया है